हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस video में आपसे बात करने वाला हूं आपके Windows system के एक स्पेशल फीचर के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, और वो स्पेशल फीचर है हमारा disk defragmentation. जी हाँ फ्रेंड्स, आज की इस video में हम यही जानेंगे कि disk defragmentation आखिर होता क्या है, कैसे ये आपके कंप्यूटर के अंदर और जो Windows system होते हैं उनके अंदर काम करता है और क्या-क्या आपको इससे फ़ायदा होता है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो disk defragmentation होता है इसका फ़ायदा ये होता है कि ये आपके कंप्यूटर सिस्टम या आपका लैपटॉप है उसको फास्ट बनाता है। पहले के मुकाबले जब आप उसको पहले यूज़ कर रहे हैं और disk defragmentation के प्रोसेस के बाद यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको एक फास्टनेस देखने को मिलती है और उसके साथ साथ जो आपकी बैटरी लाइफ होती है उसको भी कहीं ना कहीं इन्हेंस करता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि आखिर ये है क्या। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा कि जब भी आप अपने किसी डेटा को अपने कंप्यूटर या अपने लैपटॉप के अंदर राइट करते हैं, यानी कि उसको इन्वॉल्व करते हैं, उसको कहीं रिप्लेस करते हैं, कॉपी करते हैं या फिर कट करते हैं, तो वहाँ पर वो जो डेटा स्टोर होता है आपकी हार्ड ड्राइव्स के अंदर, वो स्टोर आपकी फाइल्स के रूप में नहीं होता जो आपको वहाँ पर दिखाई देती हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे मान के चलिए आपने कोई वीडियो फाइल कहीं पर किसी फोल्डर में डाली और वो आपको वीडियो फाइल एक फाइल की तरह दिखाई देगी, लेकिन जो आपका सिस्टम होता है उसके अंदर ये जो हार्ड ड्राइव्स के अंदर आपका स्टोरेज होता है ये छोटे-छोटे डेटा पैकेट्स के अंदर होता है और ये डेटा पैकेट्स आपकी हार्ड ड्राइव में रैंडमली स्टोर होते हैं। यानी कि आपकी अगर कोई 100 एमबी की आपकी वीडियो है तो उस 100 एमबी के छोटे-छोटे डेटा पैकेट्स वो कन्वर्ट हो जाते हैं और आपकी हार्ड ड्राइव के अंदर अलग-अलग लोकेशंस पर वो कहीं ना कहीं, अ, स्टोर हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारा ये disk defragmentation प्रोसेस है ये जब स्टार्ट होता है या फिर इसको आप करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, वो जो रैंडम लोकेशंस होती हैं आपकी फाइल्स की उनको वो एक सीरियल में कर देता है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान के चलिए आपके रूम में 10-15 आइटम्स रखे हैं, कोई सामान रखा है और आप उसको कहीं भी इधर उधर फेंक दें और अब जब आपको उसको ज़रूरत पड़ेगी तो आपको उसमें ढूंढना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ मैंने कहाँ पर रखी थी। और वहीं अगर इसको आप ऐसे करते हैं कि एक सीरियल वाइज उसको लगाते हैं, जिस काम की आपको पहले ज़रूरत है उसको पहले रख दें, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आपकी ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम नहीं होगी। तो फ्रेंड्स उसी तरह ये जो हमारा disk defragmentation का प्रोसेस होता है आपके कंप्यूटर्स के अंदर, आपके विंडो सिस्टम्स के अंदर, वो यही काम करता है कि जो आपका डेटा स्टोर होता है डेटा पैकेट्स के अंदर, उनकी जो रैंडम लोकेशंस होती हैं उनको वो कहीं ना कहीं करेक्ट करता है और उनको एक सीरियल में लगाता है। अब मान के चलिए आपने कोई डेटा डिलीट किया, आपने कोई फाइल डिलीट की, और ऐसा तो है नहीं कि आप उसको, अ, कह सकते हैं जहां आपने सबसे पहले जो डेटा स्टोर किया था उसको वहां से डिलीट करेंगे। आपको कोई भी डिलीट करना होता है तो आप बीच में से कर देते हैं, स्टार्टिंग से करते हैं, आगे से करते हैं, कोई पता नहीं होता कि हमसे, हम उस डेटा को कहाँ से डिलीट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ही जो disk defragmentation का प्रोसेस है यही काम करता है कि जो स्पेस रैंडम डेटा पैकेट्स के अंदर जो स्पेस आपका बचता है उसको वो कहीं ना कहीं कवर कर लेता है एक सीरियल वाइज उस डेटा पैकेट्स को कहीं ना कहीं असेंबल करके।
तो फ्रेंड्स, इसका जो सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि ये आपके कंप्यूटर को फास्ट बनाता है। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप एक ही दिन में पचास बार करें और सोचें कि अब मेरा जो लैपटॉप या कंप्यूटर है वो एक साल तक सही चलेगा। ये सिर्फ आप जो फर्स्ट टाइम करेंगे, आपके जो लैपटॉप या कंप्यूटर आप लाते हैं तो वहाँ पर आपकी जो हार्ड ड्राइव्स होती हैं वो एम्प्टी होती हैं, यानी कि खाली होती हैं, और कुछ छः महीने तक तो ये आपकी एकदम एक्यूरेट चलती हैं क्योंकि आपके ज़्यादा स्टोरेज नहीं होता। लेकिन आप जब स्टोरेज अच्छी खासी कर लेते हैं, मान के चलिए सौ जी बी तक आपने स्टोर कर लिया है, उसके बाद आपके डेटा को काफ़ी ज़्यादा एक्सेस करने में आपको प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। तो उस केस में आप अपने लैपटॉप या फिर अपने कंप्यूटर के अंदर disk defragmentation का प्रोसेस करते हैं तो उसमें आपको कहीं ना कहीं अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में तेज़ी देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, ये आप Windows 10 में कर सकते हैं, Windows 7 में कर सकते हैं, और अब जो भी हमारे विंडोज़ के अभी अब लेटेस्ट है उन सभी में आप ये प्रोसेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope कि आज की वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर ये disk defragmentation है क्या, कैसे ये काम करता है और इसके आपको क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर नहीं किया है तो, और अगली वीडियो में मिलते हैं। चलिए चलते हैं, धन्यवाद।